हेलो दोस्तों, तो यहाँ पे एक छोटी सी लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आपके साथ शेयर करनी है। आपको पता होगा कि आरबीआई के द्वारा 31 दिसंबर 2021 डेडलाइन दिया गया था जितनी सारी भी ई कॉमर्स कंपनियां हैं, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, मीशो, इन सबको कि वो कार्ड टोकनाइजेशन नियम को अपना ले, जिसके तहत वो किसी भी कस्टमर का डेबिट और क्रेडिट कार्ड का जो इन्फॉर्मेशन है उसको सेव करने के बजाय टोकन का इस्तेमाल करे ट्रांजेक्शन कंप्लीट करने में। अब यहाँ पे ये कंपनियों के द्वारा, बैंकों के द्वारा, पेमेंट गेटवेज के द्वारा आरबीआई से ये मांग किया जा रहा था कि इस सिस्टम को लागू करने के लिए और समय दिया जाए। और फाइनली यहाँ पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये जो आपका डेडलाइन था 31 दिसंबर 2021, इसको और 6 महीने के लिए बढ़ा दिया है, 30 जून 2022 तक के लिए कर दिया गया है। अब इस डेट के बाद जितनी सारी भी ई कॉमर्स कंपनियां हैं उनके लिए ज़रूरी हो जाएगा कि वो कार्ड टोकनाइजेशन सिस्टम को अपना ले।